StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हम सब देख रहे थे कल से जो है रूमर्स फैला हुआ था, खबरें आ रही थी कि क्या यहाँ पर चाइना में जो तख्ता पलट है वो हुआ है। वो सारी चीज़ें हमें आगे चलकर एग्जैक्टली पता चलेंगी कि क्या वो हुआ कि नहीं हुआ। हमने StudyIQ पर भी कल वीडियोस बनाया था और आपको बोला था कि अभी 100% श्योरिटी नहीं है, लेकिन जो भी हो यहाँ पर मैंने एक चीज़ नोटिस किया ज़्यादातर लोगों में कि उनको जो political system है चाइना का उसके बारे में बिल्कुल भी पता नहीं है। और जाहिर सी बात है क्योंकि चाइना इतना ज़्यादा ट्रांसपेरेंट नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हम उसके ऊपर ध्यान नहीं दे पाते। एक जनरल परसेप्शन हमारा बस ये है कि वहाँ पर एक सिंगल पार्टी रूल करती है, ठीक है, लेकिन इसके अलावा ज़्यादातर पब्लिक को इसके बारे में नहीं पता। तो मैंने सोचा यहाँ पर जो पूरा चाइना का political system है वो वर्क कैसे करता है, ऊपर से नीचे तक यहाँ पर किस तरह से ऑर्डर्स हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल से यहाँ पर बताऊंगा बहुत ही सिंपल तरीके से। काफ़ी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास अच्छा मौका है हमारे साथ जुड़ने का, क्योंकि थर्टीएथ ऑफ सितंबर से यहां पर Batch स्टार्ट हो रहा है जिसके अंदर आप Enrol करा सकते हैं at a very affordable rate. You just have to use the code Ankit live और ये कोर्स सिर्फ आपको 19,000 में मिल जाएगा। हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाइए और उसके अंदर आपको अलग-अलग फीचर्स हैं, जैसे कि 900 plus hours of live teaching है, नोट्स दिए जाएंगे, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराई जाएगी आपकी Mains exam के लिए, Prelims के लिए कई सारे फीचर्स आपको मिलेगा और साथ ही साथ एक मेंटर भी दिया जाएगा। कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम है, कभी भी आप अपने मेंटर से पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले यहां पर मैं आपको समझाना चाहता हूं कि आज के डेट में जब हम बात करते हैं ना, आज का जो चाइना है वो चाइना को बेसिकली हम क्या नाम से जानते हैं, इसको बेसिकली कहा जाता है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। ध्यान रखिएगा पीआरसी। और जो यहां पर ताइवान है आपको पता होगा, इसको कहा जाता है आरओसी। तो आज का प्रेजेंट का जो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है, ये जो बाउंड्री आप देख रहे हो, इसके शुरुआत बेसिकली आप कह सकते हैं 1949 में under the leadership of Mao Zedong. कई बार आपने सुना होगा माओ जेडोंग, तो वहां से ये शुरुआत होता है। China became a communist country. तो 1949 में क्या हुआ, चाइना एक कम्युनिस्ट कंट्री यहां पर बन गया था। अब कम्युनिस्ट कहने का मतलब क्या है, इसका सिंपल अर्थ यह हुआ कि जो सरकार है, जो रूल कर रहा है चाइना के अंदर, वो देश के अंदर जितनी भी चीजें हैं उसका कंट्रोल ले लेगा। मतलब यहां पर एक प्रकार से जो प्राइवेट ओनरशिप होती है ना, उसको खत्म कर दिया जाएगा। उसी को हम यहां पर कम्युनिस्ट कंट्री कहते हैं। तो चाइना एक प्रकार से कम्युनिस्ट कंट्री के तौर पर 1949 में निकला और माओ जेडोंग की जो आप पिक्चर देख रहे हो, माओ जेडोंग जो है उन्होंने इसकी शुरुआत की।
और एक प्रकार से उस देश के अंदर, चाइना के अंदर जितने भी फैक्ट्रीज थे, बिजनेसेस थे, लैंड थे, जो कि लोगों के पास थे, उसको डायरेक्टली स्टेट कंट्रोल के अंदर ला दिया गया। जो communist party of China है, they took control and the people worked on behalf of common good. मतलब कि माओ जेडोंग की जो थियरी थी, उनका जो आइडिया था वो ये था कि हम इंडिविजुअल प्रोग्रेस के लिए यहां पर जो बाकी का प्रोग्रेस है उसको नहीं रोक सकते। मतलब कि यहां पर सभी लोग एक साथ प्रोग्रेस करने चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक पर्सन आगे निकल गया दूसरा पीछे रह गया। लेकिन एक्चुअल अगर आप प्रैक्टिकल में देखोगे ना तो ऐसा होता नहीं है। अगर मान लो कोई पर्सन ज्यादा टैलेंटेड है, ज्यादा हार्ड वर्किंग है, उसका मन करेगा ना कि वो यहां पर ज्यादा अच्छे से आगे बढ़े, काम करे, राइट। आप उसको सप्रेस नहीं कर सकते। ये, ये एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग का नेचर होता है, राइट। तो यहां पर जरूरी हो जाता है कि अगर हमें यहां पर चीजों को आगे बढ़ाना है तो जो ज्यादा बेटर परफॉर्म कर रहा है उसको आगा, आगे बढ़ाना ही चाहिए, अदरवाइज यहां पर आपको अलग-अलग प्रॉब्लम सामने आएंगी। खैर जो भी है, यहां पर मैं सिंपल तरीके से आपको यही समझा रहा था कि माओ जेडोंग का जो आइडिया था वो यही था कि कॉमन गुड की तरफ आगे जाना चाहिए। लेकिन क्या होता है, आई थिंक शायद नाइनटीन सेवेंटीज में उनकी मृत्यु हो जाती है, नाइनटीन सेवेंटीज में, और उसके बाद जो माओ का जो वर्जन था कम्युनिज्म का, उससे थोड़ा सा अलग हट जाता है चाइना, ठीक है। जो माओ का जो वर्जन था उससे थोड़ा अलग हट जाता है और आज के डेट में जो आप देखते हो ना कैपिटलिज्म की तरफ, वो आपको आगे बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। ऑल्दो आप कह सकते हो कि माओ के वर्जन से ये लोग हट गए, लेकिन जो पार्टी की थियरी थी, communist party of China, जो पार्टी रूल करती है, वो थियरी आज भी चलती है चाइना के अंदर। जो माओ जेडोंग का वर्जन था उससे ये लोग अलग हो गए। आज के डेट में तो आपको साफ दिख रहा होगा कैपिटलिस्ट हो चुका है, चाइना से बड़ा कैपिटलिस्ट आज के डेट में कौन होगा। लेकिन यहां पर जो पार्टी की थियरी थी, communist party की, वो आज भी है, जो कि हम चर्चा करेंगे किस तरह से वो वर्क करता है। इसके अलावा एक और चीज आपको सभी लोग को पता होना चाहिए कि अगर वहां पर रिलीजन की बात करें तो ऑफिशियली अगर आप देखोगे तो चाइना एक एथीस्ट सोसाइटी है, वो लोग भगवान पर विश्वास नहीं रखते। और जाहिर सी बात है जब हम कम्युनिज्म की बात करते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल भारत में भी अगर आप देखोगे जो द्रविडियन पार्टीज हैं नीचे तमिलनाडु में अगर आप देखो तो चाहे डीएमके है, एआईडीएमके है, तो ये लोग भी कम-, कम्युनिज्म की तरफ हैं, जैसे कि भगवान पर बिलीव नहीं करते हैं। ऑल्दो आज के डेट में अगर आप देखोगे तो उनका भी काफी सारे चेंजेस आ रहे हैं। यहां पर जब से उनको दिखने लगा है कि बीजेपी भी यहां पर प्रोग्रेस करने लगी है तमिलनाडु में, तो वो भी यहां पर भगवान को लेकर कुछ कुछ चीजें बोली जा रही हैं। खैर जो भी है, यहां पर सिंपल सा मतलब है कि चाइना में जो है वो एथीस्ट कंट्री है, एथीस्ट सोसाइटी है ज्यादातर, लेकिन स्टिल उनकी अगर हम रिलीजियस बिलीफ की बात करें तो वहां पर भी आपको डाइवर्सिटी मिलेगा। जैसे कि तिब्बत हो गया, आपको पता होगा इसको बेसिकली कहा जाता है टी ए आर, जो टिबेटियन वाला पूरा रीजन है, इसको हम कहते हैं तिब्बतियन ऑटोनॉमस रीजन, ये वाला जो पार्ट हम देखते हैं, राइट। और इसके अलावा वीगुर मुस्लिम्स अगर आपने देखा होगा उसको लेकर काफी सारे कंट्रोवर्सीज होते रहते हैं। खैर हम उसमें नहीं जाएंगे। अब मैं यहां पर सिंपली आता हूं कि किस तरीके से जो पूरा political system है वो चाइना के अंदर वर्क करता है।
देखो, सबसे पहले चीज जो आपको समझना है, चाइना के अंदर अगर हम वहां के political system की बात करें तो उसको रूल कौन करता है? जाहिर सी बात है प्रेसिडेंट करता है। लेकिन यहां पर आपको समझना है कि प्रेसिडेंट कौन होगा। देखो, प्रेसिडेंट वो होगा जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना का जनरल सेक्रेटरी होगा, ठीक है। तो जो वहां की पार्टी है, अब ये पार्टी भी आपको ध्यान रखना है, सीपीसी जो हम इसको कहते हैं, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना, तो हम ज्यादातर यही सुनते हैं ना कि सिंगल पार्टी रूल है, मतलब कि यहां पर जो भी प्रेसिडेंट होगा वो इसी पार्टी से निकल कर आता है। और इनफैक्ट अगर आप देखोगे तो विश्व के अंदर इसको सबसे बड़ी पार्टी कहा जाता है, पॉलिटिकल पार्टी कहा जाता है। 89 मिलियन मेंबर से भी ज्यादा इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। ऑल्दो आज के डेट में बीजेपी भी भारत में क्लेम करती है कि वो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, लेकिन रियल सेंस में अगर आप देखो ना तो अभी भी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना आप कह सकते हो, क्योंकि बीजेपी के अंदर अगर हम देखें जो बीजेपी क्लेम करती है तो ज्यादातर आप मेंबर्स देखोगे तो वो एक्टिव नहीं है। जो हम बात करते हैं ना 10 करोड़ का आंकड़ा, बीजेपी कहती है हमने ये टच किया, लेकिन वो एक्टिव एक प्रकार से उतने नहीं है। लेकिन चाइना के अंदर ये जो मेंबर्स हैं, पॉलिटिकल पार्टी है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना, वो सभी आपको एक्टिव देखने को मिलेंगे। तो एक प्रकार से इसी पार्टी में से जो सबसे ऊपर टॉप पर निकल कर आता है वो हो जाता है आपका general secretary of this party, और जो जनरल सेक्रेटरी होगा वो आपका प्रेसिडेंट हो जाता है। तो इसी प्रकार से शी जिनपिंग को 2012 में ही जनरल सेक्रेटरी डिक्लेयर किया गया था और मार्च 2013 से जो शी जिनपिंग है वो आपके राष्ट्रपति बने हुए हैं। 5 साल का टर्म होता है, एक टर्म होता है, फिर 5 साल का होता है। तो अभी क्या है, यूजुअली देखा जा रहा था कि 2 टर्म तक ही यहां पर बन सकते हैं ज्यादातर, क्योंकि इनके पहले जो राष्ट्रपति थे हु जिंताओ, उन्होंने एक प्रेसिडेंट सेट कर दिया था कि 2 टर्म से ज्यादा नहीं बनना चाहिए। लेकिन अभी जो रूमर्स आ रहा था, खबरें आ रही थी, उसमें यही प्रॉब्लम बताया जा रहा था कि किस तरीके से जो शी जिनपिंग है वो अपना टर्म को एक्सटेंड करना चाहते हैं, लाइफ टर्म तक बने रहना चाहते हैं, और इसी की वजह से हो सकता है कुछ तख्ता पलट हुआ होगा। खैर जो भी है वो सब हमने कल देख ही लिया था। यहां पर आपको समझना है कि जो भी जनरल सेक्रेटरी होगा कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना का, इस बड़े पार्टी का, वो आपका एक प्रकार से प्रेसिडेंट बन जाता है। अब जब हम बात करते हैं इस पार्टी के बारे में तो ध्यान रखिएगा, चाइना के अंदर जितनी भी चीजें हैं, मतलब यूं समझो चाइना के अंदर जो भी कुछ होता है ना, चाहे कोर्ट से लेकर, चाहे कोर्ट हो, मिलिट्री हो, हर जगह जो सेइंग है वो आपका कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना का ही है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको कंपेयर करके बताता हूं भारत में क्या होता है। मान लो भारत में अगर कोई आईएएस ऑफिसर है तो आईएएस ऑफिसर कौन बनता है? ऐसा तो है नहीं कि कोई, अगर मान लो बीजेपी पावर में है तो ऐसा तो है नहीं कि बीजेपी जिसको बोल देगी वो आपका आईएएस ऑफिसर बन जाएगा, नहीं है ना ऐसा। मान लो कांग्रेस पावर में है तो क्या कांग्रेस बोल देगी ऐसा आईएएस ऑफिसर है? नहीं, आपको एग्जाम क्रैक करना होता है। अगर आप चाइना के अंदर देखोगे तो ज्यादातर एडमिनिस्ट्रेशन से लेकर हर जगह यहां पर आपको कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना का जो रूल है वो देखने को मिलेगा। कम्युनिस्ट पार्टी जो कह देती है कि ये यहां पर होना चाहिए, इस पोजीशन पर ऐसा है, तो वो आपका पूरा सिस्टम वैसे चला करता है।
सो ओवरऑल आई होप कि आप समझ गए होंगे कि communist party is the power centre that controls every government department, military force, court, parliamentary meeting, हर चीज में यहां पर। और ये नीचे से लेकर अगर हम देखें टॉप तक तो सबसे टॉप पर कौन हो जाते हैं? शी जिनपिंग हो जाते हैं। फिर एक प्रकार से पार्टी है। और नेशनल पीपल्स कांग्रेस, एक चीज ध्यान रखिएगा, अब जैसे भारत के अंदर क्या है, पार्लियामेंट है हमारी, ठीक है, अब पार्लियामेंट में लोकसभा भी है, राज्यसभा भी है, चुनकर आते हैं, सब कुछ होता है। चाइना के अंदर अगर आप देखोगे तो यहां पर आपको अक्सर इस तरह का एक बड़ा सा हॉल देखने को मिलता है। इसको कहा जाता है the great hall of the people. On ये बीजिंग का जो तियानमेन स्क्वायर है ना, वहां पर ये पूरा बिल्डिंग है और इसमें ये आपको हॉल मिलेगा और इसको कहते हैं ग्रेट हॉल ऑफ पीपल। अब इसमें क्या होता है, लगभग 3000 के आसपास जो नेशनल कांग्रेस है उनकी मीटिंग होती है। इसको नेशनल पीपल्स कांग्रेस कहते हैं, जैसे हमारे यहां पर पार्लियामेंट है, ठीक है। तो इनफैक्ट ये भी बताया जाता है कि वहां से भी कुछ थोड़े बहुत छोटे मोटे जो चुनाव होते हैं ना, एकदम लोकल लेवल पर थोड़ा बहुत वो हो गया, तो वैसा चुनाव होकर वो लोग ऊपर आते हैं। लेकिन अल्टीमेटली आपको समझना है कि इलेक्शन नाम का ऐसा कोई बड़ा कोई चीज नहीं है कि शी जिनपिंग यहां पर इलेक्ट होकर आए, वो आपस में ही पार्टी में जो स्ट्रांग लीडर निकल कर सामने आता है, जो ज्यादातर लोगों पर इन्फ्लुएंस कर लेता है, वो एक प्रकार से यहां पर लीडर बन जाता है। अब एक और इंटरेस्टिंग चीज आपको समझना है यहां पर, अगर आपको चाइना के अंदर पूरा पॉलिटिकल सिस्टम है, ये, ये जो पूरा चार्ट है ना वो बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। देखो ये राइट साइड में जो आप देख रहे हो ना, ये गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर बता रहा है, और लेफ्ट साइड में आप देख रहे हो ये बेसिकली जो पार्टी का स्ट्रक्चर है, communist party of china, उसका स्ट्रक्चर बता रहा है। जैसे कि भारत के अंदर एक तरफ ये बीजेपी है मान के चलो, ठीक है, और यहां पर गवर्नमेंट है, तो बीजेपी गवर्नमेंट सेम नहीं होते। हाँ, जो गवर्नमेंट के अंदर लोग हैं जैसे प्राइम मिनिस्टर है वो बीजेपी के मेंबर हैं, नरेंद्र मोदी जी बीजेपी के मेंबर हैं, तो उनको यहां पर लोगों ने इलेक्ट किया, बीजेपी को चुना, सबसे ज्यादा सांसद भेज के गए, तो एक प्रकार से बीजेपी ने क्या किया, नरेंद्र मोदी जी को लीडर चुन लिया, ठीक है। तो यहां पर पार्टी अलग होती है और जो गवर्नमेंट होता है वो अलग होता है। तो यहां पर वैसे ही वैसे ही अगर आप चाइना के अंदर भी देखोगे तो ये आपका पार्टी का स्ट्रक्चर है, ठीक है। पार्टी के स्ट्रक्चर में क्या है, जनरल सेक्रेटरी कौन है, शी जिनपिंग। और मैंने क्या बोला, जो जनरल सेक्रेटरी होता है वो आपका प्रेसिडेंट हो जाता है। तो गवर्नमेंट में कौन बन गया प्रेसिडेंट, यहां पर शी जिनपिंग। और उसके नीचे गवर्नमेंट के अलग अलग आपको चीजें देखने को मिलेंगी, जैसे कि यहां पर सुप्रीम कोर्ट हो गया, ठीक है, कोर्ट हो गया चाइना के अंदर, वैसे एक स्टेट काउंसिल होता है, कैबिनेट की तरह होता है, मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। और इसी प्रकार से जो मिलिट्री है वहां की, जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए जो उसको कहते हैं, वो सब इसी के अंडर आते हैं एक प्रकार से। और लेफ्ट साइड में आप देख सकते हो यहां पर पार्टी का स्ट्रक्चर है। पार्टी के स्ट्रक्चर में सबसे ऊपर कौन है, शी जिनपिंग है, जनरल सेक्रेटरी। उसके नीचे कौन होता है, उसके नीचे एक प्रकार से कमेटी होती है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको पोलित ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी। ये एक प्रकार से रशिया जो सोवियत यूनियन का एरा था उस समय से लिया गया है पॉलिट ब्यूरो। तो पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी वो आपको देखने को मिलेगा।
और फिर उससे बड़ा एक यहाँ पर कमिटी होता है पॉलिट ब्यूरो का। देखो ये पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमिटी है, ये छोटा होता है, फिर उससे बड़ा पॉलिट ब्यूरो, फिर उससे भी बड़ा एक स्ट्रक्चर होता है जिसको सेंट्रल कमिटी कहते हैं, और फिर सबसे बड़ा जो स्ट्रक्चर मैंने आपको बताया नेशनल पार्टी कांग्रेस, जो यहाँ पर मीटिंग होती है ना, इतने सारे लोग बैठते हैं, नेशनल पार्टी कांग्रेस लगभग तीन हजार के आसपास देखने को मिलेंगे। तो यहां पर अगर हम बात करें सबसे पहले शी जिनपिंग के नीचे कौन है, पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी। ये बेसिकली मोस्ट पावरफुल पॉलिटिशियंस की कमेटी होती है। चाइना के अंदर जो सबसे पावरफुल लोग हैं, पहले क्या होता था यहां पर नौ लोग हुआ करते थे इसके अंदर, हू जिंताओ जो प्रेसिडेंट थे उस समय उनके अंदर नौ लोग थे, लेकिन शी जिनपिंग जब इलेक्ट, जब शी जिनपिंग आए चाइना के अंदर तो उन्होंने इसको छोटा करके सात मेंबर का कर दिया। तो ये पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी, और इसके अंदर आप देख सकते हो जो प्रेसिडेंट है वो तो है ही है शी जिनपिंग, और साथ ही साथ बाकी के छह मेंबर्स हैं, और इसमें आप देख पाओगे ली चिक्यांग, ठीक है, ये प्रीमियर इसको कहते हैं, प्राइम मिनिस्टर जैसे होता है ना, ये प्रीमियर हैं। तो इसी प्रकार से ये जो बाकी के छह लोग हैं और शी जिनपिंग, ये सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन्स हैं चाइना के अंदर। इनके द्वारा जो भी डिसीजन लिया जाता है वो पूरे चाइना के ऊपर इंपैक्ट करता है। तो ये आप आई होप कि आप समझ गए होंगे शी जिनपिंग अल्टीमेटली डिसीजन कहां से आता है, ये स्टैंडिंग कमेटी। और उससे भी बड़ा एक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम कहते हैं पॉलिट ब्यूरो। मैंने आपको बताया ना कि ये सात मेंबर तो है ही हैं, इसके अलावा और अठारह मेंबर्स आप ले लो तो ये और बड़ा यहां पर बन जाता है, और इसको सिंपली हम कहते हैं द पॉलिट ब्यूरो. तो एक प्रकार से ये जो 25 मेंबर्स यहां पर आप देख रहे हो, ये 25 मेंबर्स वो कहे जाते हैं जो शी जिनपिंग के सबसे ज्यादा करीबी हैं। ऑब्वियस सी बात है ना, शी जिनपिंग किसको रखेंगे अपने इर्द गिर्द, वो अपने सबसे ज्यादा करीबी को रखना चाहेंगे, पसंद करेंगे, जो उनको सही सलाह दे सके, सही बातें बता सके। तो ये पॉलिट ब्यूरो एक और इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर मान लो और ज्यादा लोगों से चर्चा करना है तो ये इनसे चर्चा कर लेते हैं, और जो डिसीजन लेता है लेना है चाइना के अंदर वो ले लिया जाता है। फिर एक जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज आपको समझना है वो है आपका स्टेट काउंसिल। मैं आपको अगेन ये मैं ये चार्ट फिर से दिखाता हूं। ये मैंने आपको बोला सबसे ऊपर शी जिनपिंग है, प्रेसिडेंट है, फिर यहां पर तीन हजार मेंबर्स का ये जो नेशनल पीपल्स कांग्रेस है, और इनके द्वारा जो नेशनल पीपल्स कांग्रेस है तीन हजार लोगों का, थियरी में अगर आप देखोगे तो ये लोग कंट्रोल करते हैं मिलिट्री को, कोर्ट को, स्टेट काउंसिल को। अब इसी में स्टेट काउंसिल आ जाता है। स्टेट काउंसिल क्या है, जो चाइना की कैबिनेट है ना उसको हेड किया जाता है। अब ध्यान रखना, भारत के अंदर कैबिनेट कौन हेड करता है, हमारे प्राइम मिनिस्टर करते हैं, लेकिन चाइना के अंदर कहा जाता है ये स्टेट काउंसिल है। मतलब कि ये आप देखोगे ना, जो ली चिक्यांग हैं, जो स्टेट काउंसिल हेड हैं, ये प्रीमियर भी हैं, प्राइम मिनिस्टर जो मैंने आपको बोला चाइना के अंदर। तो एक प्रकार से आप यूं समझिए कि इनके द्वारा ये जो ये जो स्टेट काउंसिल है, इनके द्वारा जो पॉलिसीज हैं उसको एनेक्ट की जाती हैं, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ पर कैबिनेट एनेक्ट करता है ना, पॉलिसीज को पास करता है, ठीक है, जितने गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं उसको प्रिसाइड किया जाता है इनके द्वारा। तो एक प्रकार से जैसे कैबिनेट होता है वैसे ये स्टेट काउंसिल है, बस ये ये आप ध्यान रखिए। अब मैं नेक्स्ट आता हूं अलग अलग चीजों पर, जैसे मिलिट्री हो गया। अब वहां का अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन देखोगे जैसे चाइना के अंदर, तो चाइना के अंदर यह कहा जाता है कि जो मिलिट्री है वो कंट्रोल करेगा सेंट्रल मिलिट्री कमीशन। अगेन मैं यहां पर आपको दिखाता हूं, ये सेंट्रल मिलिट्री कमीशन है, ये हेड करता है किसको, चाइना की आर्मी को, चाइना की जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी है ना उनको। लेकिन प्रैक्टिकल में अगर आप देखोगे ना तो ये कंट्रोल किया जाता है शी जिनपिंग के द्वारा, क्योंकि स्टेट सेंट्रल मिलिट्री कमीशन को हेड कौन करता है, ये हेड करते हैं खुद शी जिनपिंग। और इसीलिए ऑटोमेटिकली क्या है कि शी जिनपिंग जो है, और या फिर आप कह लीजिए कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना, वो पूरे मिलिट्री को कंट्रोल करती है यहां पर, और इस तरह से आपका मिलिट्री कंट्रोल होता है। नेक्स्ट यहां पर किसी भी देश में जो एक और इंपॉर्टेंट पिलर होता है, आपने सुना होगा, वो है जुडिशरी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब जुडिशरी एक में बहुत इंटरेस्टिंग चीज हुआ है, वो मैं आपको समझाता हूं। देखो, वहां का अगर हम कमर्शियल की बात करें, जो बिजनेस होते हैं, बिजनेस से रिलेटेड लॉज, कमर्शियल को लेकर कोई डिस्प्यूट हो गया, आपने देखा है बहुत सारी कंपनीज वहां पर गई हुई हैं, ठीक है, बहुत बड़ा प्रोडक्शन हुआ है, एप्पल हो, गूगल हो, बहुत सारे हैं वहां पर, राइट। तो एक प्रकार से वहां पर अगर हम कमर्शियल लॉ की बात करें, बिजनेस से रिलेटेड लॉज की बात करें, तो वो कहा जाता है कि वो काफी हद तक इंडिपेंडेंट और फेयर है, क्योंकि तभी बिजनेस जाएंगे ना। अगर बिजनेस को पता है कि वो लोग फेयर नहीं होंगे, इंडिपेंडेंट नहीं होंगे, तो वो कोई जाएगा नहीं बिजनेस करने। तो चाइना ने यही काम किया कि जो कमर्शियल लॉज हैं उसको इंडिपेंडेंट बनाने की कोशिश की, लेकिन जो बाकी के लॉज होते हैं, जो सजा सुनानी है, डिस्प्यूट वाला कोई मामला हो गया लैंड को लेकर, वो जो कोर्ट का पूरा मामला होता है ना, वो सारी चीजें, उसके ऊपर पूरा नियंत्रण आप कह सकते हो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना का है। मतलब कि वहां पर जजेस से लेकर हर कोई उसी पार्टी का ही है, ठीक है। तो जो भी पार्टी कहेगी वही सजा सुनाया गया। आपने देखा होगा ना कि कई बार होता है कि आ, कोई अगर कोई अपना फ्रीडम एक्सप्रेस करना चाहता है चाइना के अंदर, तो अल्टीमेटली वहां की सरकार क्या करती है, वो दिखाती है कि देखो हम ये तो कोर्ट ले जा रहे हैं, यहाँ पर न्याय न्यायपालिका पर ले जा रहे हैं, न्यायपालिका ने बोला है कि उसको सजा होगा लाइफ टर्म का, और उसको बंद कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर वो इंडिपेंडेंट नहीं है, आपको समझना है। इंडिपेंडेंट जुडिशरी वहां पर क्या है, कमर्शियल लॉ से रिलेटेड ही है बस, बाकी की चीजें इंडिपेंडेंट नहीं है। वहां पर पूरी तरह से जो पार्टी है उसका कब्जा किया हुआ है, ठीक है। और इसके अलावा कुछ एक दो चीज मैं और आपको बता देता हूं, जैसे ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट की बात करें कि मान लो इतने सारे मेंबर्स हैं कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना में, तो किसको क्या काम दिया जाएगा उसके लिए वहां पर उन्होंने बना रखा है सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन डिपार्टमेंट, कि कौन सा पार्टी का मेंबर इसका क्या काम होगा, उसका क्या काम होगा, तो ये लोग इसको डिसाइड करते हैं, ये जो डिपार्टमेंट है वो डिसाइड करता है। इसी प्रकार से सभी पार्टी मेंबर्स के अंदर डिसिप्लिन हो, लॉयल्टी हो पार्टी के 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 तरफ से, हर एक चीज हो, इसके लिए यहां पर इन्होंने क्या किया है, central commission for discipline inspection बना दिया है, ताकि कोई भी जो मेंबर है ना वो अपने डिसिप्लिन से ना हटे, लॉयल्टी हमेशा बनाए रखे। अगर इनको लगेगा ये जो इंस्पेक्शन है, डिसिप्लिन इंस्पेक्शन है, कमीशन है, इनको लगेगा कि कोई भी पार्टी मेंबर गलत काम कर रहा है, गलत देश विरोधी काम कर रहा है, तो उसको तुरंत एक्सपेल कर दिया जाता है उसके पार्टी के मेंबरशिप से, ठीक है। तो ये ये भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो अल्टीमेटली इसी तरीके से ये जो पूरा सिस्टम है चाइना के अंदर वो काम करता है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं जस्ट आपको एक एक स्ट्रक्चर बताने की कोशिश कर रहा था किस तरह से जो पार्टी का स्ट्रक्चर होता है, गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर है, ये लोग किस तरह से कंट्रोल करते हैं। तो आई होप कि अब आपको जो लिंकेजेस हैं, जो चीजें हैं, वो काफी हद तक समझ में आ गई होंगी। यही पूरा वीडियो था दोस्तों। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि अक्सर एग्जाम में आप देखोगे यूपीएससी में इस तरह से कई बार पूछ देता है कि who said that Congress was the brain child of Lord Dufferin, ठीक है। तो कई बार क्या होता है, तीन चार स्टेटमेंट होते हैं, उसमें एक स्टेटमेंट ये आ गया तो आपको पहचानना होता है किस लीडर ने बोला है। तो इस तरह से कई बार आपको ये हेल्प कर सकता है। तो क्या बता सकते हो ये स्टेटमेंट किसके द्वारा बोला गया था इन चार ऑप्शन में से? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डाल दिया करता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया यूपीएससी की तैयारी अब आप कर सकते हैं by using the code Ankit live, ताकि ये कोर्स आपको सिर्फ नाइनटीन थाउजेंड में मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।